तो जेडीयू संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा ने ट्वीट किया है। उन्होंने लिखा है कि एनडीए में पीएम हैं माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी, लेकिन देश भर में व्यक्तित्व के रूप में अगर आकलन किया जाए तो आदरणीय श्री नीतीश कुमार जी पीएम बनने के योग्य हैं। आज हमारी दावेदारी नहीं है, लेकिन श्री नीतीश कुमार पीएम बनने की हर तरह की योग्यता रखते हैं।
नहीं नहीं, बिल्कुल सही बोल रहा है।
बयान नहीं चलेगा। आप मुस्कुरा भी रहे हैं और वही जवाब दे रहे हैं जो आमतौर पर मीटिंगों से पहले क्या कहा गया है सर, इस तरह का जवाब ही दे रहा है।
नहीं नहीं, बिल्कुल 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 नहीं नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं बोला गया है।
आप मुस्कुरा रहे हैं सर धीरे धीरे,
नहीं नहीं, हम तो 11 बजे विधायक दल का बैठक की जानकारी मिली तो हम वहाँ से आए हैं और कुछ अलग से हमको बात करें इसलिए हम जा रहे हैं।
लगता है हवा बदल रही है सर।
पता नहीं हमको, ये ऊपर की बात।
चलिए शुक्रिया।
तो बड़ी खबर से हम आपको रूबरू करा रहे हैं। साथ ही तमाम जो स्टेटमेंट निकलकर सामने आ रहे हैं उनसे अंदाजा लगाया जा सकता है कि अभी हर पार्टी का जो सदस्य है।
राष्ट्रीय जनता दल की चुनाव होने जा रहा है और हम लोग जिला में क्या क्या तैयारी किए हैं उसके संबंध में रिपोर्ट दें। पूरे सदस्यता अभियान हुआ है और फिर इलेक्शन प्रदेश का होगा, राष्ट्र का होगा, कोई बहाना नहीं है।
सर बहाना तो नहीं है सदस्यता अभियान, सरकार बदल रहे हैं सर, सरकार बदल रहे हैं सर आप लोग।
कोई बहाना वो हमारे नेता जानेंगे, हम नहीं जानते। क्या निकलेगा नहीं निकलेगा, कौन होगा नहीं होगा, ये इसकी जानकारी मुझे नहीं है।
सीएम कौन होगा? सीएम Tejashwi yadav होंगे सीएम।
हम संगठन पर रिपोर्ट करने जा रहे हैं कि हम सिवान जिला में क्या तैयारी की है।
कि कुछ इस तरह का चल रहा है जो जिस पर बहुत चर्चा करने की जरूरत है। सब चीज़ तो नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में बहुत ठीक ठाक ढंग से चल रहा है।
सोनिया गांधी को कॉल गया है सर नीतीश कुमार का, ये कंफर्म हुआ है।
अब इसकी जानकारी हमको नहीं है, इस पर हम क्या बताएं।
चिराग मॉडल के बाद चिराग ने बोला है कि विकास मॉडल है हमारा और जो जदयू है उनका मॉडल के वजह से करप्शन, क्राइम ये सब बढ़ गया है बिहार में।
अब वो बोल रहे हैं उससे हमको क्या लेना देना है, वो बोलते रहे, हम लोग अपना काम करते हैं। किसी के बोलने से क्या फर्क।
2-3 दिन में सर सरकार में कुछ मेजर चेंजेस आने वाली है, ऐसा खबर है।
कोई चेंजेज नहीं आने वाला है, पता नहीं कहाँ से आप लोग चर्चा कर रहे हैं, कोई चेंजेज नहीं आने वाला है।
सब कुछ ठीक है गठबंधन में जो बीजेपी के साथ है हमारा?
हाँ बिल्कुल गठबंधन में ठीक है।
देखिए, मेरा मानना है कि इस तरह की जो भी लोग बात कर रहे हैं ना, संभवतः उनको समकालीन संदर्भों की जानकारी नहीं। अपने मन से कोई पुलाव पका रहा है कि इधर बन रहा, उधर बन रहा, ऐसे बन रहा, वैसे बन रहा है, इसके पीछे आधार ठोस नहीं है।
सब कुछ ऑल is well आपको लग रहा है बिहार में?
हमारे गठबंधन में तो ऑल is well है और बिहार के सरोकारों के साथ तो दिक्कत आ रही है। तो देखिए कि बिहार के सरोकारों के संदर्भ में आने वाले दिनों में क्या होता है।
बातचीत बोले ना, संवादहीनता नहीं है, लेकिन जब तक ऑफिशियल कहीं से, मान लीजिए सोनिया जी से बात हुई या नहीं नीतीश जी को, ये बात तो नीतीश जी ने कहेंगे या मैडम के यहाँ से खबर आएगा ये बात हो गई कीजिए, ये दोनों बात नहीं हुई। बीच में किन्हीं से बात हो गई, ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, तो उसका तो कोई माने ये नहीं होगा, ठोस रिजल्ट नहीं होगा। आरजेडी के नेताओं से मेरी बातचीत होती है, क्योंकि वो कल भी मेरे महागठबंधन के साथी हैं, कल भी थे हम लोग साथ, आज भी हैं, तो उनसे बात होती है मेरी, और उसमें आप मान भी सकते हैं कुछ बात हुई, लेकिन जदयू के किसी नेता से मेरी बातचीत नहीं हुई।
अब बैठक के बाद आप लोग को पता लगे।
तो ये क्या होने जा रहा है? कुछ
नहीं, ऐसे ऐसे नेता से भेंट करने के लिए जा रहे हैं।
बैठक बुलाई गई है।
नहीं नहीं नहीं, ऐसे खबर आया और कोई
सब एक ही दिन भेंट
अच्छा, मिठाई बांटेंगे, लड्डू खिलाएंगे।
बात नहीं। हाँ,
अच्छा, ये बताइए कि सिर्फ आरजेडी की यहाँ बैठक है या महागठबंधन के सभी विधायकों की बैठक?
वो हम लोगों के नेता तय करेंगे किनका बैठक है, इसके बारे में हम लोगों को कोई पता नहीं है।
आप यहाँ आ गए और तय नहीं हुआ अभी तक?
सिर्फ नहीं, हम लोग सिर्फ नेता से मिलने के लिए आए।
आप लोग राय से ही करेंगे ना? आप लोग अपनी राय देंगे नेता को क्या होना चाहिए?
नहीं, नेता से राय लेंगे।
अच्छा, ऊर्जा देंगे, ऊर्जा देंगे।
जी जी जी, एकदम साथ।
चलिए, ऊर्जा देंगे ये कह रहे हैं यहाँ पे।
व्यापक तौर पे बातचीत होगी, मतलब
व्यापक रूप से बातचीत होगी।
बिल्कुल।
देखिए, ये देश और देश की आज़ादी बिक चुके हैं। मोदी जी के नेतृत्व में बीजेपी एनडीए की सरकार, ना किसान, ना मजदूर, ना नौजवान, ना कोई नागरिक का, ना किसी व्यक्ति का स्वतंत्रता या किसी संस्थानों का स्वतंत्रता, चाहे सर्वोच्च न्यायालय हो, इलेक्शन कमीशन हो, चाहे संसद की गरिमा हो, चाहे कोई भी संस्थानों का, जिन मूल्यों के आधार पर देश की आज़ादी हुई थी उसका आज सम्मान नहीं रहा।
उनकी पार्टी का मामला है, वो बता ही रहे हैं कि हर बराबर वो 3 महीने 4 महीने पर संवाद करते हैं अपने पार्टी के सांसदों से, विधायकों से। उसी तरह का ये भी है, इस पर सवाल उठाने की क्या जरूरत है। तो उन्होंने बता ही दिया खुद, तो इसमें हम कौन सी टिप्पणी करें।
देखिए, आपके प्रश्न में ही उत्तर है। आपने प्रश्न में ही कहा कि अफवाह है, तो अफवाह वो होता है जिसका कोई आधार नहीं होता है, जिसका कोई बुनियाद नहीं होता है। जब तक कुछ ठोस हमारे सामने ना आए तब तक इस पे कुछ टिप्पणी करने का मतलब नहीं है। लेकिन 2025 तक, 2020 में हम चुनाव